आज हम sunsitara के लाभ, इतिहास और किसे पहनना चाहिए के बारे में बात कर रहे हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम रेहान है। चलो शुरू करते हैं। sunsitara sunstone पत्थर के लाभ। सकारात्मक ऊर्जा। sunsitara पत्थर को सकारात्मक ऊर्जा और आत्मविश्वास बढ़ाने वाला माना जाता है। इसे पहनने से नकारात्मक विचारों से मुक्ति मिलती है। आत्मविश्वास और नेतृत्व क्षमता। यह पत्थर आत्मसम्मान और नेतृत्व क्षमता को बढ़ावा देने में सहायक माना जाता है। इसे पहनने से व्यक्ति का आत्मविश्वास बढ़ता है और निर्णय लेने की क्षमता बेहतर होती है। स्वास्थ्य लाभ। sunsitara पत्थर को शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में भी सहायक माना जाता है। इसे पहनने से तनाव, चिंता और थकान कम हो सकती है। रुके हुए कामों में प्रगति। sunsitara को उन लोगों के लिए शुभ माना जाता है जिनके जीवन में प्रगति रुकी हुई हो। यह बाधाओं को दूर करने और नई संभावनाओं को उत्पन्न करने में सहायक माना जाता है। सूर्यदेव का आशीर्वाद। इस पत्थर को सूर्यदेव से जुड़ा माना जाता है और इसे धारण करने से व्यक्ति को सूर्यदेव की कृपा प्राप्त होती है। यह सकारात्मकता और समृद्धि लाने वाला माना जाता है। वित्तीय स्थिरता। इस पत्थर को धन और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। इसे धारण करने से वित्तीय लाभ और आर्थिक स्थिरता प्राप्त हो सकती है। ध्यान दें, किसी भी रत्न को पहनने से पहले विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें ताकि उसके प्रभाव आपके लिए सकारात्मक रहें। sunsitara पत्थर का इतिहास। sunsitara पत्थर, जिसे गोल्ड स्टोन या सूर्यकांत मणि के नाम से भी जाना जाता है, एक आकर्षक और चमकदार पत्थर है जो मुख्यतः अपनी चमकदार झिलमिलाहट के लिए प्रसिद्ध है। इसका नाम सूर्यकांत मणि इसीलिए पड़ा क्योंकि इसकी सतह पर छोटे छोटे कण सूर्य के प्रकाश में चमकते हुए प्रतीत होते हैं, जिससे यह पत्थर सूर्य जैसा दीप्तिमान लगता है। इतिहास और उत्पत्ति। sunsitara पत्थर के निर्माण की प्रक्रिया का इतिहास लगभग सत्रहवीं सदी में वेनिस, इटली से जुड़ा हुआ है। ऐसा माना जाता है कि यह पत्थर पहली बार इटली में वेनिस के कांच बनाने वालों द्वारा गलती से खोजा गया था। दरअसल गलती से तांबे के छोटे कण कांच में मिल गए, जिससे इस पत्थर की चमक उत्पन्न हुई। बाद में इस प्रक्रिया को जानबूझकर दोहराया गया और इस तरह sunsitara पत्थर का निर्माण होने लगा। इस पत्थर का संबंध कई सांस्कृतिक मान्यताओं से भी है। कुछ प्राचीन संस्कृतियों में इसे शुभ माना जाता था और इसे साहस, शक्ति और भाग्य का प्रतीक माना जाता था। यह भी कहा जाता है कि sunsitara पत्थर में सकारात्मक ऊर्जा होती है जो मानसिक शांति और आत्मविश्वास को बढ़ावा देती है।
गुण और उपयोग। sunsitara पत्थर का मुख्य आकर्षण उसकी झिलमिलाहट है, जो इसे सजावट और आभूषणों के लिए लोकप्रिय बनाती है। यह मुख्य रूप से विभिन्न गहनों जैसे अंगूठी, पेंडेंट, कंगन और मोतियों के रूप में उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इसे ध्यान और हीलिंग, चिकित्सात्मक उद्देश्यों के लिए भी प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, देखने के लिए धन्यवाद। मेरे कंटेंट को बेहतर बनाने के लिए मुझे अपनी प्रतिक्रिया दें। For more amazing knowledge check out Irfan gems dot. दोस्तों, लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।